तो बच्चों, हम लोग जानते हैं कि परिवार हमारे लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है और एक परिवार में कई सदस्य होते हैं, जैसे मम्मी, पापा, दादा, दादी, चाचा, चाची, और सभी सदस्य आपस में खून के रिश्तों से जुड़े होते हैं। वे एक दूसरे के सुख दुख का ख्याल रखते हैं और एक दूसरे की मदद करते हैं। तो बच्चों, आज की इस वीडियो में हम लोग my family यानी मेरा परिवार चैप्टर से संबंधित सभी प्रश्न उत्तर करेंगे इंग्लिश और हिंदी दोनों में। तो बच्चों, पहला क्वेश्चन है व्हाट इज अ family, यानी परिवार किसे कहते हैं। तो बच्चों, इसका आंसर होगा कि a family is a group of parents and their children, यानी माता पिता और उनके बच्चों के समूह को परिवार कहते हैं। इसके बाद दूसरा क्वेश्चन है how many types of families, यानी बच्चों परिवार कितने प्रकार के होते हैं। तो बच्चों, इसका आंसर होगा there are three types of families, यानी बच्चों परिवार तीन प्रकार के होते हैं। अ स्मॉल family यानी छोटा परिवार, बिग family यानी बड़ा परिवार, ज्वाइंट family यानी संयुक्त परिवार। इसके बाद तीसरा क्वेश्चन है व्हाट इज अ स्मॉल और न्यूक्लियर family. बच्चों, स्मॉल और न्यूक्लियर का मतलब होता है छोटा, स्मॉल मतलब भी छोटा होता है और न्यूक्लियर मतलब भी छोटा, यानी छोटा परिवार किसे कहते हैं। तो इसका आंसर होगा in which family one और two unmarried children live with their parents is called a small family, यानी बच्चों जिस परिवार में माता पिता और उनके एक या दो अविवाहित बच्चे होते हैं उसे छोटा परिवार कहते हैं। इसके बाद चौथा क्वेश्चन है what is a big family, यानी बड़ा परिवार किसे कहते हैं। तो बच्चों इसका आंसर होगा in which family more than two children live with their parents is called big family, यानी बच्चों जिस परिवार में माता पिता और उनके दो से अधिक बच्चे होते हैं उसे बड़ा परिवार कहते हैं। इसके बाद पांचवा क्वेश्चन है what is a joint family.
जॉइंट family मतलब बच्चों संयुक्त परिवार, यानी संयुक्त परिवार किसे कहते हैं? तो बच्चों इसका आंसर होगा in which family parents, grandparents, uncles, aunties and their cousins live together is called joint family. यानी बच्चों जिस परिवार में माता पिता, दादा दादी, चाचा चाची और चचेरे भाई बहन एक साथ रहते हैं उसे संयुक्त परिवार कहते हैं। इसके बाद छठा क्वेश्चन है, हु इज कॉल्ड पेरेंट्स, यानी बच्चों अभिभावक किसे कहते हैं? तो बच्चों इसका आंसर होगा father and mother are called parents, यानी बच्चों माता पिता को अभिभावक कहते हैं। इसके बाद क्वेश्चन नंबर सेवन है, यानी बच्चों सातवां क्वेश्चन है, हु इज कॉल्ड कॉजिन, यानी बच्चों चचेरे भाई या बहन किसे कहते हैं? तो इसका आंसर होगा uncles and aunts children are called cousin, यानी चाचा चाची के बच्चों को चचेरा भाई या बहन कहते हैं। इसके बाद क्वेश्चन नंबर एट है, यानी आठवां, who is called sibling. Sibling मतलब बच्चों सगे, यानी सगे भाई या बहन किसे कहते हैं? तो इसका आंसर होगा all children of the same parents are called siblings, यानी एक ही माता पिता के सभी संतान आपस में सगे भाई या बहन कहलाते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन है, यानी नौवां क्वेश्चन है, which family is a happy family, यानी बच्चों कौन सा परिवार सुखी परिवार होता है? तो इसका आंसर होगा a small family is a happy family, यानी बच्चों छोटा परिवार सुखी परिवार होता है। तो बच्चों ये था हम लोगों का my family चैप्टर से संबंधित क्वेश्चन आंसर। उम्मीद है कि आप लोगों को समझ में आ गया होगा और इसे आप लोग देख करके ठीक से याद भी कर लेंगे। धन्यवाद।